हेलो दोस्तों, मैं Vinay Kumar आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं scholars nirvana में। दोस्तों, आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं गुरुत्वाकर्षण के बारे में और गुरुत्वाकर्षण का टॉपिक Physics का अगला टॉपिक होने वाला है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। साथ ही साथ इस टॉपिक से बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में और आपको पता भी नहीं चलता है कि कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आ गए हैं। तो आप इसको पढ़िए, देखिए पढ़ना ज़रूरी है। हमारा एग्ज़ाम कैसा भी होता है, अगर हम पढ़ेंगे नहीं तो एग्ज़ाम में अच्छा कैसे करेंगे। तो हमें पढ़ना ज़रूरी है, अच्छा अपने आप होने लगेगा जब आप स्टडी करेंगे बहुत ही अच्छी। तो चलिए शुरू करते हैं इस टॉपिक को, गुरुत्वाकर्षण को। और इस टॉपिक में मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए, आपने देखा होगा कि कोई भी वस्तु जब आप आसमान की तरफ फेंकते हैं तो वो अपने आप ही नीचे की ओर आ जाती है और पृथ्वी पर आकर रुक जाती है। चाहे कागज़ हो, पन्नी हो, पत्थर हो, गेंद हो, सभी वस्तुएं कहाँ आती हैं? पृथ्वी पर आ जाती हैं। और आपके मन में ख्याल आता है कि आखिर ऐसा क्यों होता है कि हाँ, जो कोई भी वस्तु जब आसमान से गिर रही है तो वो पृथ्वी पर ही क्यों आ जाती है। ये मन में ख्याल आते हैं बहुत। और इस बात का जवाब दिया सबसे पहले सर आइजैक न्यूटन ने। उन्होंने कहा कि वस्तुओं को पृथ्वी की ओर आकर्षित करने की घटना को गुरुत्वाकर्षण कहते हैं। उन्होंने कहा वस्तुओं को पृथ्वी की ओर आकर्षित करने की घटना को गुरुत्वाकर्षण कहते हैं। और इसी बल के कारण जितने भी ब्रह्मांडीय पिंड हैं एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। सूर्य, चंद्रमा और भी जितने हमारे अन्य ग्रह हैं वो सभी एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, उन्होंने ऐसा कहा और काफ़ी सारे इस पे तर्क दिए। यह ब्रह्मांड सभी स्थलों पर समान गुरुत्वाकर्षण लगाता है, जिसके कारण ब्रह्मांड एक साथ जुड़ा हुआ है। उन्होंने कहा जो ब्रह्मांड है वो एक जैसा गुरुत्वाकर्षण लगाता है और सभी स्थलों पे इसी के कारण जो ब्रह्मांड है वो जुड़ा हुआ है, एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, उन्होंने कहा। उन्होंने गुरुत्वाकर्षण के नियम को भी समझाया। उन्होंने बताया कि क्या होता है, मैं थोड़ा सा डिटेल में बताता हूँ। एक बार जो न्यूटन थे वो एक पेड़ के नीचे बैठे थे। जब एक सेब आकर पृथ्वी पर गिरा तो होता क्या है, वो न्यूटन उस सेब को देखते हैं और सोचने लग जाते हैं कि आखिर ये जो सेब है ये पृथ्वी पर ही आके क्यों गिरा, हवा में ही क्यों नहीं लटक गया, हवा में ही रुक जाता, पृथ्वी पर आके क्यों गिरा। फिर उनने थोड़ा सा और ध्यान लगाया कि कोई भी वस्तु होती है वो आकर पृथ्वी पे ही गिर जाती है, ज़रूर पृथ्वी क्या करती है, उस पर कोई बल आकर्षित करती है, जिन्होंने उसको नाम दिया गुरुत्वाकर्षण बल। उन्होंने कहा कोई भी हम वस्तु ले लें, कोई भी पदार्थ ले लें, उस पर कोई ना कोई वस्तु पृथ्वी के अंदर ऐसी है जो उसे अपनी ओर आकर्षित कर रही है। इसी को उन्होंने गुरुत्वाकर्षण कह दिया और फिर इसी से उन्होंने एक तर्क दिया कि जो पृथ्वी है उसके अंदर जो बल है वो चंद्रमा को भी अपनी ओर आकर्षित कर रहा है और चंद्रमा के अंदर भी एक बल है जो पृथ्वी को अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। दोनों एक दूसरे को अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं, जिसके कारण चंद्रमा अपनी कक्षा में पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता रहता है, ऐसा उन्होंने कहा। इन्होंने तर्क दिए, कई सारे तर्क दिए कि चंद्रमा अपनी कक्षा से किसी भी बिंदु की स्पर्श रेखा की दिशा में छिटक कर दूर चला जाता यदि इसकी कक्षा में बनाए रखने के लिए इस पर कोई बल काम नहीं करता। उन्होंने कहा जरूर कोई बल है जो काम कर रहा है, जो चंद्रमा को पृथ्वी की कक्षा में बनाया हुआ है, अन्यथा चंद्रमा कहीं पृथ्वी से दूर चला जाता। पृथ्वी भी सूरज के चक्कर इसीलिए लगा रही है क्योंकि सूरज पृथ्वी पर एक बल लगा रहा है, वरना पृथ्वी सूरज से कहीं दूर चली जाती। इस प्रकार से उन्होंने तर्क दिए और कई सारी बातें बताई। उन्होंने सभी ब्रह्मांड के पिंडों पर यह तर्क लागू किया और उन्होंने कहा कि जो भी समान द्रव्यमान वाले वस्तुएं हैं उन पर यह बल लगता है। समझ में आ गई बात? इसी को उन्होंने आगे चल के सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक कहा था, उसके बारे में हम समझाएंगे आपको। अभी थोड़ा सा यहीं पर पढ़ते हैं दोस्तों। देखिए अभी मैंने जो भी बातें बताई, ठीक है, इस बातों की पुष्टि नहीं हुई थी, तो अब पुष्टि भी हो चुकी है। तो मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा लीगो वेधशाला के बारे में। लीगो वेधशाला के बारे, बारे में 16 फरवरी सन 2016 को, सॉरी 11 फरवरी है, 11 फरवरी सन 2016 को नेशनल साइंस फाउंडेशन ने घोषणा की कि लीगो वेधशाला में प्रत्यक्ष रूप से गुरुत्वाकर्षण तरंगों का पता लगाने में सफलता प्राप्त की है। मतलब इन्होंने क्या कर लिया, सफलता प्राप्त कर ली। जो भी गुरुत्वाकर्षण तरंगे थी उनको मतलब उनको खोज लिया है। जबकि अब ये काम हुआ है 1916 में, सॉरी 2016 में, 11 फरवरी 2016 में इस बात की पुष्टि हुई। और इसी डेट से अगर देखा जाए तो आज से 100 साल पहले न्यूटन ने ये बात तर्क के साथ प्रस्तुत की थी। ठीक है, तो यहाँ पर याद रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ थी। तो यहाँ पर देखिए आगे क्या होता है, आगे क्या होता है, लीगो वेधशाला laser interferometer gravitational wave observatory इसका नाम है और इम्पॉर्टेंट है ये भी। और यहाँ पर हमने बताया है कि देखिए कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ थी। अच्छा, यहाँ पर मैंने नाम गलत ले लिया, यहाँ पर अल्बर्ट आइंस्टीन है, ठीक है, तो ये मैंने अभी शायद न्यूटन नाम ले लिया था, याद रखिएगा अल्बर्ट आइंस्टीन ने 1915 में इस बात को क्या कर दिया था, पुष्टि कर दी थी। ठीक है, तो न्यूटन अलग है, अल्बर्ट आइंस्टीन अलग है। ठीक है, आगे देखते हैं।
तीसरा लीगो जो सम्मेलन था वो भारत में हुआ था और इसके जो डायरेक्टर थे वो भारत में बनाए गए। 17 फरवरी 2016 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में संपन्न तृतीय केंद्र सॉरी संपन्न केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में गुरुत्वाकर्षी तरंगों पर अनुसंधान हेतु लीगो भारत वृद्ध विज्ञान परिषद का आयोजन किया गया और इसको अनुमति प्रदान की गई। इसको हम लीगो इंडिया के नाम से जानते हैं। इसकी फुल फॉर्म जो होती है वो होती है laser interferometer gravitational wave observatory in India. ठीक है, लास्ट में हमने सिर्फ इन इंडिया को जो ऐड कर दिया है। और इस परियोजना को संचालित किया गया परमाणु ऊर्जा विभाग तथा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा इसको संचालित किया गया था, इसको भी याद रखिए। इसके अंतर्गत तरंग वैधशाला की स्थापना की जाएगी, साथ ही साथ जिसका अमेरिका के वॉशिंगटन व लुसियाना में कैलटेक व एमआईटी के द्वारा संयुक्त रूप से संचालित किया जाएगा। इसको जो हमारी वैधशाला है, ठीक है, इसको अमेरिका के और लुसियाना में जो एमआईटी है और कैलटेक है, इसके द्वारा दोनों इसको संचालित करेंगे। गुरुत्वीय त्वरण के बारे में बात करते हैं। इसको सेकंड लॉ ऑफ न्यूटन के द्वारा इसकी व्याख्या की गई है। इसमें कहा गया है कि न्यूटन के गति के दूसरे नियम से स्पष्ट है कि किसी वस्तु पर लगाए गए बल, यानी कि हमारा F, जो भी वस्तु पर लगाया गया बल है F है, परिणाम के बल और उससे उत्पन्न त्वरण के बीच संबंध निम्नवत होता है। तो देखिए संबंध क्या होता है कि द्रव बल बराबर क्या होता है, द्रव्यमान गुणा त्वरण। ये क्या है, किसी वस्तु पर लगाए गए बल और परिणामी बल के बीच संबंध है। पृथ्वी के समीप रखी वस्तु पर लगने वाला बल वस्तु पर एक त्वरण उत्पन्न करता है। गुरुत्वीय बल के कारण जनित इस त्वरण को गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। जो गुरुत्वीय बल है इसके कारण इस त्वरण को हम क्या कहते हैं, गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। और इसका मान होता है 9.8 मीटर प्रति सेकंड, 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। ये इसका क्या होता है, गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है। इसको भी याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद थोड़ी सी और बात करते हैं, ठीक है, और यहाँ पर देखते हैं कि लिखा है कि प्रभावी गुरुत्वीय त्वरण का मान द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता। जो प्रभावी गुरुत्वीय त्वरण का मान है वो द्रव्यमान पर, वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता। अर्थात भारी एवं हल्की गेंद पृथ्वी पर वापस एक ही समय पर आएंगे। जो अगर आप भारी गेंद को ले लें या आप पृथ्वी पर हल्की गेंद को, दोनों को एक साथ ऊपर से नीचे की तरफ गिराएंगे तो दोनों गेंद ही एक ही समय पर पृथ्वी पर आएंगी। ठीक है, याद रखिए दोनों क्या होंगी, एक ही समय पर पृथ्वी पर आएंगी। जी का मान अधिक ऊंचाई बढ़ने पर घटता है तथा अधिक गहराई होने पर भी घटने लगता है। तो ये भी इंटरेस्टिंग बात है कि जब आप जी के मान की व्याख्या करेंगे तो देखिए बहुत क्वेश्चन आता है ये कि जब आप ऊंचाई पर जाएंगे तो जी के मान में क्या परिवर्तन होगा, जब आप गहराई में जाएंगे तो जी के मान में क्या परिवर्तन होगा।
तो इस चीज़ को याद रखिए कि जी का मान जो होता है वो ऊंचाई बढ़ने पर भी और गहराई घटने, सॉरी ऊंचाई घटने पर भी और गहराई घटने पर भी क्या होता है, सॉरी सॉरी मैंने क्या बोला, जी का मान ऊंचाई बढ़ने पर घटता है, साथ ही साथ गहराई होने पर भी घटने लगता है। कभी कभार फ्लो फ्लो में गलत हो जाता है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं, थोड़ा सा देखते हैं गुरुत्वीय त्वरण और गुरुत्वीय स्थिरांक के बीच में अंतर क्या होता है। तो देखिए सबसे पहले बताता हूँ कि किसी पिंड पर पृथ्वी द्वारा आरोपित बल को हम गुरुत्वीय बल कहते हैं। जब बल पृथ्वी द्वारा लगाया जाता है किसी पिंड पर तो उसको क्या कहेंगे, गुरुत्वीय बल कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। जबकि एकांक दूरी पर स्थित एकांक द्रव्यमान के दो पिंडों के बीच कार्य करने वाले बल को गुरुत्वाकर्षण नियतांक कहते हैं। यहाँ पर जो बहुत ही ज़्यादा दूरी पर हो उनको हम क्या कहते हैं, गुरुत्वाकर्षण नियतांक कहते हैं। जबकि गुरुत्वीय त्वरण कहाँ लगता है, पृथ्वी के द्वारा किसी पिंड पर लगा दिया जाता है, ठीक है। तो देखिए ये छोटा होता है तो इसके लिए छोटे जी का इस्तेमाल करते हैं, ये बड़ा होता है तो इसके लिए बड़े जी का इस्तेमाल करते हैं। इसका एसआई मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। क्या होता है, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। और इसका होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर, याद रखिए, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वाले का क्या था, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, इसका है न्यूटन मीटर स्क्वायर। भिन्न भिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न होता है जी का मान, स्मॉल जी का मान भिन्न भिन्न स्थानों पर अलग अलग होता है। जैसे पहाड़ों पर अलग होगा और गहराई में अलग होगा, समतल पर अलग होता है। सभी स्थानों पर एक समान होता है सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान। इसका मान होता है 9.81 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर और इसका मान होता है 6.67 गुणा दस पे ग्यारह की घात न्यूटन। गुरुत्वीय त्वरण एक सदिश राशि है, जबकि गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक एक अदिश राशि होती है। पृथ्वी पर अपने, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, इसके कारण पृथ्वी की सतह पर प्रत्येक कण वर्तुल गति करता है। देखिए पृथ्वी भी घूम रही है तो उस पर जो भी कण है वो क्या कर रहा होगा, गति कर रहा होगा। इसी को हम वर्तुल गति कहते हैं। ये भी याद रखिए, जब भी पृथ्वी घूमती है तो उसके साथ साथ प्रत्येक कण भी घूमने लगता है, प्रत्येक कण भी घूमने लगता है, प्रत्येक कण को नहीं पता चलता। जैसे हम हैं, हम इस वक्त घूम रहे हैं, जब आप ये वीडियो देख रहे हैं उस वक्त भी आप घूम रहे हैं, बशर्ते आपको अनुभव नहीं हो रहा है इस चीज़ का, ठीक है, याद रखिए आपको अनुभव नहीं हो रहा, यही वर्तुल गति है। गुरुत्वीय बल की अनुपस्थिति में ये सभी कण अपने वृत्तीय पथ पर स्पर्श रेखाओं की दिशा में छिटक कर दूर जा गिरते हैं, ठीक है, याद रखिए छिटक कर दूर जा गिरते हैं अगर गुरुत्वीय बल की अनुपस्थिति होती है। मतलब हम जो थे पृथ्वी पर नहीं रहते अगर गुरुत्वीय बल नहीं होता, हम जाते पृथ्वी से अलग, ठीक है, क्योंकि पृथ्वी तो घूम रही है और हम उस पर रखे हुए हैं, और इसी के कारण गुरुत्वीय बल, गुरुत्वीय बल के कारण हम पृथ्वी से दूर नहीं जा पाते हैं।
गुरुत्वीय बल इन्हें पृथ्वी के तलों के साथ जोड़े रखता है। किसी कण को वृत्तीय गति में बनाए रखने के लिए एक अभिकेंद्र बल की आवश्यकता होती है। जो हम देख रहे हैं, कोई अगर कोई वस्तु वृत्तीय गति कर रही है तो हमें उसके अभिकेंद्र बल की ज़रूरत पड़ती है। अभिकेंद्र अगर बल है तो कोई वस्तु वृत्तीय गति करेगी, अन्यथा वो भी नहीं करेगी। पृथ्वी के घूर्णन का सर्वाधिक प्रभाव भूमध्य रेखा पर महसूस किया जाता है। दोस्तों, भूमध्य रेखा पर हम क्या करते हैं, जैसे जो भी पृथ्वी पर बल लगता है, ठीक है, तो गुरुत्वाकर्षण शक्ति होती है वो यहाँ पर कम होने लगती है। अब मैं थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा। जब पृथ्वी की सतह पर रखी वस्तुओं पर लगने वाले जो भी पृथ्वी के आकर्षण बल होते हैं उनका मान थोड़ा-थोड़ा कम हो जाता है। वस्तुओं को पृथ्वी से जोड़े रखने के लिए जो गुरुत्वाकर्षण है वो धीरे-धीरे कमी आने लगती है। पृथ्वी के पृथ्वी के घूर्णन का सर्वाधिक प्रभाव जो होता है भूमध्य रेखा पर महसूस किया जाता है। इसके कारण ध्रुवों पर यह घटकर शून्य हो जाता है। मतलब अगर हम बात करते हैं जो पृथ्वी घूम रही है इसके कारण थोड़ा-थोड़ा गुरुत्वाकर्षण बल जो होता है वो कम होने लगता है, कम होता है, जिसके कारण भूमध्य रेखा पर तो कम महसूस होता है और ध्रुवों पर कितना हो जाता है, बिल्कुल ज़ीरो हो जाता है। ये किसके कारण होता है, घूर्णन के कारण होता है। इसको याद रखिए, घूर्णन के कारण पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है, धीरे-धीरे कम होने लगता है। आगे बात करते हैं, आगे लिखा है पृथ्वी तल पर जी का मान न्यूनतम, भूमध्य रेखा पर महत्तम ध्रुवों पर होता है। ठीक है, तो देखिए भूमध्य रेखा पर कैसा होगा, न्यूनतम होगा, और ज़्यादा कहाँ पर होगा, ध्रुवों पर होगा। जी का मान की बात कर रहे हैं, जी के मान कहाँ होगा, ज़्यादा होगा ध्रुवों पर, कम कहाँ पर होगा आपका, क्या कहते हैं, भूमध्य रेखा पर। ठीक है, इसको भी याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे बात करते हैं, लिखा है पृथ्वी का भूमध्य रेखीय व्यास ध्रुवीय व्यास से अधिक होता है। जो पृथ्वी का भूमध्य रेखीय व्यास है वो ध्रुवीय व्यास से अधिक होता है। ध्यान दें, यदि पृथ्वी घूमना बंद कर दे तो ध्रुवों के अतिरिक्त पृथ्वी के जी के मान में वृद्धि हो जाएगी। तो देखिए ध्रुवों पर जो जी का मान है वो तो नहीं बढ़ेगा, बाकी और स्थानों का जो जी का मान है वो लगातार बढ़ता चला जाएगा। यदि पृथ्वी वर्तमान गति से सत्रह गुना अधिक घूमे, यदि पृथ्वी वर्तमान गति से सत्रह गुना अधिक घूमे तो जी का मान बढ़ता है, परंतु घूर्णन गति बढ़ने से जी का मान घटता है। देखिए घूर्णन गति मैंने बताया था, घूर्णन गति जितनी क्या होगी बढ़ती जाएगी, जी का मान क्या होगा धीरे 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 कम होने लगेगा, जिसके कारण भूमध्य रेखा पर कम महसूस किया जाता है और ध्रुवों पर बिल्कुल ज़ीरो हो जाता है, बिल्कुल ज़ीरो। ठीक है, याद रखिए। इसके बाद बात करते हैं गुरुत्वीय विभव की। किसकी बात करेंगे? गुरुत्वीय विभव की। गुरुत्वीय विभव एक अदिश राशि का अधिक अदिश राशि होती है। गुरुत्वीय विभव एक अदिश राशि होती है। इसका मात्रक होता है जूल प्रति किलोग्राम। क्या होता है? जूल प्रति किलोग्राम। याद रखिए, इंपॉर्टेंट है।
और होता क्या है, जब आप m द्रव्यमान के गुरुत्वीय क्षेत्र में किसी बिंदु पर गुरुत्वीय विभव उसके प्रति इकाई द्रव्यमान के लिए स्थितिज ऊर्जा के रूप में परिभाषित किया जाता है। यह अदिश राशि होती है, साथ ही साथ इसका मात्रक क्या होता है, जूल प्रति किलोग्राम होता है। तो सिंपल सी बात है, स्थितिज ऊर्जा पर निर्भर करता है गुरुत्वीय विभव, इसको भी याद रखिएगा। इसके बाद है हमारा द्रव्यमान और भार में अंतर। द्रव्यमान और भार के अंतर की बात करते हैं तो देखिए द्रव्यमान क्या होता है, पदार्थ की वह मात्रा द्रव्यमान होती है। पदार्थ की वह मात्रा जो होती है वो द्रव्यमान होती है। पदार्थ की किसी भी मात्रा की हम बात करें वो द्रव्यमान होती है। जबकि भार क्या होता है, पृथ्वी बल द्वारा गुरुत्व केंद्र की तरफ आकर्षित करती है, इसको हम भार कहते हैं। पृथ्वी बल के द्वारा गुरुत्व केंद्र की तरफ आकर्षित करती है, इसको हम भार कहते हैं। जैसे कि आपको बताना चाहूँगा कि अगर कोई वस्तु यहाँ पर क्या है, छः सौ किलो की है, पृथ्वी पर कितनी की है, छः सौ किलो की है, तो वो चंद्रमा पर मात्र सौ किलो की रह जाएगी। क्यों रह जाएगी सौ किलो? क्योंकि छः सौ किलो जो था वो पृथ्वी का भार, सॉरी वस्तु का भार बताया था हमने, ठीक है। अब वस्तु का भार 600 किलो क्यों हो गया? क्योंकि देखिए कुछ तो उसका द्रव्यमान होगा, साथ ही साथ पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण बल भी कार्य कर रहा है। गुरुत्वाकर्षण बल जो होता है वो पृथ्वी पर प्रत्येक वस्तु के भार को बढ़ा देता है और इसी के कारण से चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल से कम होता है, जिसके कारण वहाँ पर जो वस्तु का भार है वो भी कम हो जाएगा। तो कितना कम हो जाएगा? या एक बटे छः भाग कम हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं द्रव्यमान के मात्रक की, तो इसका मात्रक होता है किलोग्राम और भार का मात्रक होता है न्यूटन। याद रखिए भार का मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। भार का मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है और ये एसआई पद्धति में मात्रक होता है। अगला है कि प्रत्येक स्थान पर नियत होता है। द्रव्यमान जो होता है वो प्रत्येक स्थान पर किसी भी वस्तु का, ठीक है, हम किसी भी वस्तु की बात कर रहे हैं, किसी भी वस्तु का द्रव्यमान प्रत्येक स्थान पर नियत रहता है, जबकि भार अलग-अलग हो सकता है। अरे चंद्रमा वाला एग्जाम्पल दिया तो था, 600 किलो पृथ्वी पर है तो चंद्रमा पर कितना हो जाएगा, 100 किलो हो जाएगा। यह एक अदिश राशि होती है, जबकि भार एक सदिश राशि होती है। भौतिक तुला से इसको प्राप्त किया जा सकता है, इसको कमानीदार तुला से प्राप्त करते हैं। तो ये थोड़े से अंतर थे जो हमने आपको बताया। अगला है केपलर के ग्रहीय गति के नियम, और ये मैं आपको कल पढ़ाऊंगा, ठीक है, आज नहीं पढ़ाऊंगा, कल इसको हम कवर करेंगे अपनी वीडियो में। और इसको कंप्लीट करना है अच्छे से टॉपिक को, बहुत ही बड़ा टॉपिक है, तो हम इसको कल पढ़ाएंगे और अच्छे से पढ़ाएंगे, ठीक है। आज इसको हम यहीं पर ख़त्म करते हैं और जितना पढ़ा है उसे पढ़िए, आपको बहुत ही अच्छे क्वेश्चन मिलने वाले हैं अगली वीडियो में और इस वीडियो में भी, ठीक है। आज इसको यहीं रोकते हैं, आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, ठीक है। आज इतने ही रखते हैं बस, धन्यवाद।